बटरफ्लाई और स्टार दोनों पिच्चर को हमने मीरर के सामने रखा है आप देख सकते हैं कि उसका रिफ्लेक्शन आदा यहां पे है और आदा मीरर के अंदर दिख रहा है तो आप इससे समझ सकते हैं कि मीरर रिफ्लेक्शन और मीरर हाफ्स क्या कहता है Now, fourth topic. Fourth topic is dividing object. Dividing object. We are going to divide an object and check whatever two pieces after we cut are equal or unequal. If the object we cut in two pieces are equal, then it is called symmetry. यहाँ पे जो भी object है, वो दो पार्ट में line करके दिये गए है. अब यहाँ पे देखना है, जो object बीच में से कट होने के बाद, दोनों साइट से एक जैसे ही दिखते है. और जब आप काटेंगे, तो दोनों पार्ट एक ही जैसे लगेंगे. तो उसे कहते हैं, symmetry. इक्वल पार्ट, यानि symmetry. सेम, एक जैसे. और जो, the object है, कट, is not equal, then that is asymmetry. asymmetry means, यहाँ पे जो ट्री दिया गया है. तो उसमें हम अगर दोनों पार्ट को काटने के बीच में से, तो दोनों अलग-अलग दिखेंगे. एक जैसे नहीं दिखेंगे. तो उसे कहते हैं, asymmetry. asymmetry.